नमस्कार, आप देख रहे हैं Boldsky और मैं हूं आपके दोस्त खुशबू। हिंदू पंचांग के अनुसार गायत्री जयंती ज्येष्ठ महीने के शुक्ल पक्ष की एकादशी तिथि को मनाई जाती है। धार्मिक मान्यता के अनुसार गायत्री जयंती मां गायत्री का जन्मोत्सव है, इसलिए इस दिन उनकी विशेष आराधना की जाती है। हिंदू धार्मिक शास्त्रों में माँ गायत्री को वेद माता के नाम से जाना जाता है। इस बार गायत्री जयंती 2 जून 2020 को मनाई जाएगी। gayatri jayanti shubh muhurat। एकादशी तिथि प्रारंभ 1 जून 2020 को दोपहर 2:57 से एकादशी तिथि समाप्त 2 जून 2020 को 12:04 पर। शास्त्रों के अनुसार माँ गायत्री को ब्रह्मा, विष्णु और महेश तीनों स्वरूप माना जाता है। यदि उनके स्वरूप का वर्णन करें तो माँ गायत्री के 5 मुख और 10 हाथ हैं। उनके इस रूप में 4 मुख चारों वेदों के प्रतीक हैं एवं उनका 5वां मुख सर्वशक्तिमान शक्ति का प्रतिनिधित्व करता है। माँ के 10 हाथ भगवान विष्णु के प्रतीक हैं एवं त्रिदेवों की आराध्य भी माँ गायत्री को ही कहा जाता है। शास्त्रों के अनुसार सृष्टि के आरंभ में ब्रह्मा जी के मुख से गायत्री मंत्र प्रकट हुआ था। माँ गायत्री की कृपा से ब्रह्मा जी ने गायत्री मंत्र की व्याख्या अपने चारों मुखों से 4 वेदों के रूप में की थी। आरंभ में माँ गायत्री की महिमा सिर्फ देवताओं तक ही थी, लेकिन महर्षि विश्वामित्र ने कठोर तपस्या कर माँ की महिमा अर्थात गायत्री मंत्र को जन जन तक पहुंचाया। एक प्रसंग के अनुसार एक बार ब्रह्मा जी ने यज्ञ का आयोजन किया। परंपरा के अनुसार यज्ञ में ब्रह्मा जी को पत्नी सहित ही यज्ञ में बैठना था, लेकिन किसी कारणवश ब्रह्मा जी की पत्नी सावित्री को आने में देर हो गई। यज्ञ का मुहूर्त निकला जा रहा था, इसलिए ब्रह्मा जी ने वहां मौजूद देवी गायत्री से विवाह कर लिया और उन्हें अपनी पत्नी का स्थान देकर यज्ञ प्रारंभ कर दिया। माँ गायत्री की उपासना से मनुष्य को सब कुछ आसानी से प्राप्त हो जाता है। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और तब तक के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।